गाइज आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन को डिसेबल यानी ऑफ कैसे कर सकते हो। बहुत ही आसान है गाइज, बस इस छोटी सी वीडियो को लास्ट तक देखो, आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। सो हेलो गाइज, मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हो technical point for YouTube channel. So चलो वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइज सबसे पहले मैं अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लिया हूँ और यहाँ पर अभी मैं आपको पहले दिखा देता हूँ कि अभी मेरे फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल है या नहीं। तो चलते हैं एडिशनल सेटिंग्स पे और अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो डेवलपर ऑप्शंस यहाँ पर मेरे फ़ोन में अभी अवेलेबल है। तो चलो अब मैं आपको इसे डिसेबल करके दिखाता हूँ। तो यार उसके लिए यहाँ पे आपको आना है मैनेज ऐप्स के अंदर। हो सकता है कि आपकी मतलब अगर कोई अलग कंपनी की फ़ोन है तो आपको मैनेज ऐप्स नहीं, इंस्टॉल्ड ऐप्स के नाम से भी देखने को मिले या फिर कुछ और नाम से भी देखने को मिले, तो आपको ऐप्स के अंदर ही आ जाना है। उसके बाद यार यहाँ पे आपको सर्च करना है सेटिंग्स, ठीक है, या फिर आप मैनुअली भी चेक कर सकते हो। यहाँ पे करते हैं सेटिंग्स। अब देखो ये सेटिंग्स वाली एप्लीकेशन, यहाँ पर इसे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखो क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करके क्लियर ऑल डाटा कर देते हैं। क्लियर ऑल डाटा कर लेने के बाद अब ये वापस से बैक आ चुका है ऑटोमेटिक। अब फिर से हम यहाँ पे इसे ओपन कर लिए और अब चलो आपको मैं एडिशनल सेटिंग्स के अंदर दिखाता हूँ कि डेवलपर ऑप्शन अभी मेरे फ़ोन में अवेलेबल है या नहीं, इनेबल है या नहीं। तो यहाँ पे आ गए एडिशनल सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे अभी आप लोग देख सकते हो मुझे डेवलपर ऑप्शन यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पे आपको मैं शुरू से दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, पूरी अच्छी तरह से देख लो, यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगी, वो ऑप्शन अब ऑफ हो चुकी है, डिसेबल हो चुकी है। तो इस तरह से अगर आपके फ़ोन में गलती से डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो चुकी है या फिर किसी भी वजह से डेवलपर ऑप्शन इनेबल है और आप उसे डिसेबल करना चाहते हो तो इस तरह से आप ये कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो के माध्यम से आपको कुछ नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन मिली होगी और आपको ये वीडियो जरूर से पसंद आया होगा। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर से कर देना। तो भाई बस यार आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल वीडियोस के साथ। तब तक के लिए good bye and take care, thank you.